हे गाइस, स्वागत है आप सबका सरकारी परीक्षा के यूट्यूब चैनल पे। मेरा नाम है amit patel और आज हम लोग DI जो सीरीज चल रही है उसी के अगले सेट की तरफ बढ़ते हैं। ठीक है, जो लोग इस चैनल से नए नए जुड़े हैं या फिर ये वीडियो मतलब इसी वीडियो से स्टार्ट करा है उन्होंने देखने को, तो मैं बता दूं कि और भी वीडियो ऊपर डल चुकी है और भी वीडियो आगे डलेगी। टोटल 50 क्वेश्चन का सेट हम लोग यहाँ पे करने वाले हैं। ठीक है, 50 क्वेश्चन का सेट होगा ये। और वो कैसे क्वेश्चन होंगे, तो वो होंगे प्री से लेकर मेंस तक के। ठीक है, प्री से लेकर मेंस तक के, और ये सारे बैंकिंग एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है दोस्तों। ठीक है, जितने भी बैंकिंग एग्जाम्स होते हैं, बैंकिंग प्लस इंश्योरेंस एग्जाम होते हैं, जहां पर DI पूछी जाती है, थोड़ी अच्छी लेवल वाली DI पूछी जाती है, तो मैं वो दोनों लेकर आया हूं कि ये प्री से लेकर मेंस तक। अभी हम लोग प्री लेवल कर रहे थे, अब धीरे धीरे क्या होगा, लेवल बढ़ना चालू होगा इसका। हम धीरे धीरे लेवल बढ़ाएंगे, थोड़े अच्छे टाइप के क्वेश्चन करेंगे और उसको समझेंगे कि कैसे आसान अप्रोच हम लोग यूज करते हैं बनाने के लिए। तो आपको पता है, मैं फिर से बता देता हूं कि हम लोग कैसे बनाते हैं यहाँ पर क्वेश्चन। तो आप क्या करोगे, जैसे ही क्वेश्चन दिखेगा वीडियो को पॉज करोगे, सबसे पहले क्वेश्चन को पढ़ोगे कि क्या बोल रहा है वो, <clears throat> उसके बाद खुद से बनाओगे। एक बार बन गया वो तो आप फिर वीडियो देखोगे। हो सकता है कि आपका अप्रोच छोटा हो, अगर आपका अप्रोच छोटा होता है तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर बता दोगे कि ये अप्रोच से भी बनाया जा सकता है। अगर आपको लगता है कि आपका अप्रोच बड़ा है तो हम यहाँ पर आपको छोटा अप्रोच बताएंगे, तो आप वहां से वो अप्रोच भी सीख सकते हो। और देखो, प्रैक्टिस करोगे ना छोटे छोटे अप्रोच की, तो वो आपका समय भी बचाएगा, एक्यूरेसी भी। देखो, छोटा अप्रोच में होता क्या है कि हम कैलकुलेशन पार्ट को हटाते हैं, तो जब आप कैलकुलेशन को हटाने लग जाओगे ना तो गलती के चांसेस घट जाते हैं। तो आइए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। तो ये है हमारा पहला सवाल। आप पहले एक बार क्वेश्चन को पढ़ लो, देख लो कि क्या बोल रहा है ये, ठीक है। उसके बाद पॉज कर लो इसे और फिर सॉल्व करो, फिर हम अब आगे सॉल्व करेंगे इसको। तो देखिए, पहले सबसे पहला काम तो ये है कि हम पहले क्वेश्चन, ये जो ग्राफ दो अलग अलग है, हम पहले उसको समझते हैं कि ये डेटा क्या क्या लिखा हुआ है वहां पर। <clears throat> तो ये बोल रहा है कि percentage breakup of student appearing in the graduate level exam from different colleges and the ratio of male and female in them. देखो ये वाला जो पार्ट है ना, यहाँ बोल रहा है कि टोटल ये परसेंटेज ब्रेकअप है किसका, जो जितने लोगों ने ग्रेजुएट लेवल एग्जाम में अपीयर किया था अलग अलग कॉलेजेस से, और एक जो है वो बता रहा है कि रेशियो और मेल और फीमेल का रेशियो कितना था उस कॉलेज से। देखो टोटल नंबर जो है वो स्टूडेंट का वो है 2400। अब ये परसेंटेज ब्रेकअप के बारे में बता रहा है, ये है वो परसेंटेज ब्रेकअप। यहाँ पर ये टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट है, ठीक है। 2400 में 26% लोग कॉलेज ई से थे, 19% लोग कॉलेज ए से, ठीक है। तो ये उनका ब्रेकअप है। अब यही 26% में ना कितने लड़कियां कितने लड़के थे, उनका वो रेशियो ये कहां पर गिवन है, यहां पर गिवन है, ठीक है। ये है कॉलेज ए, 12:7 था मेल is to female का रेशियो, और यहाँ पर 11:6। ये तो क्लियरली अंडरस्टैंड है, ठीक है। अब हम क्लियरली समझ गए हैं इस चीज को, अंडरस्टैंडेबल था वो। अब हम यहाँ पर क्वेश्चन देखते हैं कि क्वेश्चन आखिर बोल क्या रहा है। तो देखो पहले क्वेश्चन आराम से पढ़ते हैं। बोल रहा है कि what is the number of female student appearing from college B. अब देखो फीमेल स्टूडेंट यहाँ पर कितनी है, कॉलेज बी में टोटल बच्चे कितने हैं, तो कॉलेज बी में 17% बच्चे हैं, ठीक है। तो 17% को हम क्या लिख सकते हैं, 17/100 गुने 2400, ठीक है। 2400 के ही 17% थे, ये टोटल के ही 17% थे। अब <clears throat> यहाँ पर फीमेल का बात हुआ है, फीमेल कितने हैं कॉलेज बी में, तो 6 हैं। कितने पे, तो इन दोनों को सम करेंगे तो टोटल कितना आएगा, 17। 17 पे 6 हैं, मतलब कि अब हम यहाँ पर 6/17 भी कर देंगे। देखो ये 17 ये 17 कट गया, ये 2 0 ये 2 0 कट गया। अब 24 और 6 को मल्टीप्लाई करेंगे ना, यही आंसर होने वाला है मेरा। मल्टीप्लाई करने का तरीका आपको पता है, आप हमेशा दिमाग में कैलकुलेट करोगे। 20 और 6 को करते तो 120 हो जाता, इन दोनों को करते तो 24 हो जाता, यहाँ से आ जाता 144, ठीक है। 144 था यहाँ पर, बिल्कुल ऑप्शन डी था मेरा 144। हम टिक करेंगे और अगले सवाल की तरफ मूव कर जाएंगे। तो देखिए ये है हमारा अगला सवाल। ये क्वेश्चन बोल क्या रहा है, पहले क्वेश्चन को अच्छे से समझते हैं। तो ये बोल रहा है कि the number of male student appearing from college A, college A में जितने भी मेल बच्चे पढ़ते थे, फॉर्म्स what percent, वो कितने परसेंट बनाते हैं the total number of student appearing from the same college. Same college से <clears throat> देखो जब सेम कॉलेज की बात होती है ना, जब ऊपर नीचे सेम डेटा लिखा जाए किसी भी रेशियो या किसी भी फ्रैक्शन टर्म में, तो वो हम लिखे ना लिखे बात बराबर है, क्योंकि वो तो कट ही जाना है। तो यहाँ पर आप इसको अच्छे से समझो कि यहाँ पर मेल स्टूडेंट की बात हुई है। मेल कितने हैं कॉलेज ए में, कॉलेज ए यहाँ है, यहाँ पर 12 मेल हैं, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे 12। अब देखो यहाँ परसेंटेज वर्सेंटेज से मतलब नहीं है, क्योंकि सेम कॉलेज की बात कर रहे हैं तो 19% ऑफ 24 और 19% ऑफ 24 ऊपर नीचे दोनों लिखना होगा, वो दोनों कैंसिल आउट हो जाएगा, ये इजीली अंडरस्टैंडेबल है, ठीक है। तो हम वो पार्ट नहीं लिख रहे हैं, क्योंकि क्यों लिखना जब वो कट ही जा रहा है। तो यहाँ पर बोला है कि टोटल परसेंटेज बता दो ना भैया, मेल का कितना होगा टोटल से। अब देखो यहाँ पर टोटल कितने बच्चे थे, अगर रेशियो वाले टर्म में ही बात करें तो यहाँ पर टोटल ये 19 यूनिट थे, मेल जिसमें 12 यूनिट थे, तो यहाँ पर ये 19 लिखा गुने 100, यही देगा मेरा आंसर, ठीक है। यहाँ पर बोला है कि राउंड ऑफ कर लेना और 2 डिजिट के बाद, मतलब 2 डिजिट तक आपको सही आंसर निकालना है। पर यहाँ देखोगे ना 69, 63, 68, 64, ये क्या है, दूर दूर में लिखा हुआ है। इसका मतलब है कि ये वाला पार्ट भी आप अगर लिख लोगे ना तो मेरा सही हो जाएगा। तो आइए देखते हैं, यहाँ पर ये हो जाएगा 1200 बटा 19। अब देखो 19 से अगर काटोगे तो ये कितने बार में कटेगा, ठीक है, तो ये हो गया 6। अब यहाँ पे 60 आया, 60 कितना 3 बार में, तो यहाँ पर जैसे ही हमने 63 लिखा मेरा ये वाला ऑप्शन सही हो गया। क्यों? क्योंकि अब 63 और कहीं नहीं है, तो यहीं पर 63 था तो 63.15% ये आंसर आ गया है। तो अब हम आगे सॉल्व नहीं करेंगे, उसको वहीं पे छोड़ देंगे। अगला सवाल देख लेते हैं। तो ये है हमारा अगला सवाल। ये क्या बोल रहा है, तो ये क्वेश्चन बोल रहा है कि what is the respective ratio of the number of females appearing from college C. Ratio कितना होगा, महिलाएं जितनी अपीयर हुई है कहाँ, कॉलेज सी से, to the number of student appearing from college B. देखो यहाँ दूसरे वाले में, पहले वाले में क्या बोल रहा है, पहले वाले में केवल फीमेल की बात कर रहा है, पर दूसरे वाले में स्टूडेंट की बात कर रहा है, ठीक है। ये है कॉलेज सी से फीमेल और कॉलेज बी से स्टूडेंट। अब कॉलेज सी में आखिर बच्चे कितने हैं, कॉलेज सी में बच्चे हैं 22%, तो 22 लिखा हमने, गुने डिवाइडेड बाय 100 नहीं लिख रहे हैं क्योंकि ऊपर नीचे जब रेशियो की बात कर रहे हैं तो कट जाएगा। 2400 भी नहीं लिख रहे हैं क्योंकि वो भी कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर फीमेल कितनी है, तो देखो कॉलेज सी की बात करें तो वहां पर 6 फीमेल है, कितने पे, 11 पे, इसको 6/11 लिखा हमने, डिवाइडेड बाय। अब बोला है कि भैया कॉलेज बी में कितने बच्चे हैं, तो कॉलेज बी में कितने बच्चे थे, केवल 17%, तो हम यहाँ पर केवल 17 लिख रहे हैं, ठीक है, क्योंकि 2400 तो कैंसिल आउट हो जाएगा ऊपर नीचे। अब ये देखो ये कट कर हो गया 2, यहाँ से आ गया 12:17, ठीक है, है ऑप्शन में बिल्कुल ऑप्शन सी है हमारा 12:17, हम टिक करेंगे और अगले सवाल की तरफ मूव कर जाएंगे। अब ये है चौथा सवाल, इसको भी अच्छे से देख लेते हैं। ये लगभग लगभग सेम था प्रीवियस वाले से ही। ये बोल रहा है कि what is the respective ratio of the total number of male appearing from college E. अब देखो कॉलेज ई में टोटल मेल, तो कॉलेज ई में 26% लोग थे, तो हमने यहाँ लिखा 26%। मेल कितने हैं, तो मेल है वहां पर 11, कितने पे, 13 पे, ठीक है, इन दोनों का सम किया, divided by total number of student from college D, ठीक है, ये है कॉलेज डी में टोटल पढ़ने वाले स्टूडेंट 16।
ये कटा 2 बार में, ये कटा 8 बार में, 11:8 आ गया मेरा आंसर। यहाँ पर है बिल्कुल ऑप्शन ए है 11:8। हम टिक करेंगे और अगले सवाल की तरफ मूव कर जाएंगे। तो देखते हैं अगला सवाल क्या पूछ रहा है। तो ये जो अगला सवाल है ये बोल रहा है कि the number of male student from college D form approximately what percent to the total number of student appearing from colleges together. ठीक है, अब देखो मेल स्टूडेंट बताना है कॉलेज डी से। कॉलेज डी में 16% बच्चे पढ़ते थे, तो 16% गुने डी में कितने लोग पढ़ रहे हैं मेल, 7 यूनिट, कितने पे, 8 पे, डिवाइडेड बाई, अब देखो हमने यहाँ 2400 नहीं लिखा, क्यों नहीं लिखा, क्योंकि हमें पता है कि 2400 कैंसिल आउट हो जाएगा। हम यहाँ अगर परसेंटेज की बात कर रहे हैं, ध्यान से सुनना, परसेंटेज की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पर टोटल कॉलेजेस को मिला दे तो कितने परसेंट होंगे, तो भैया 100% होंगे। ठीक है, यहाँ पर 100 लिखा, ये कैंसिल आउट हो गया, ये यहाँ से 2, 14% मेरा आंसर। यहाँ पर 14% है, हम टिक करेंगे और सवाल को खत्म करेंगे। तो देखा ये था हमारा प्री लेवल का क्वेश्चन। तो इस तरह के क्वेश्चन प्री लेवल में पूछे जाते हैं। अब थोड़ा थोड़ा लेवल बढ़ाया जाएगा अगले सेट से, ठीक है। तो हम थोड़ा थोड़ा अच्छे वाले प्री लेवल के क्वेश्चन करेंगे, जैसे कि IBPS में जो पूछे जाते हैं, इस तरह के क्वेश्चन RRB PO वगैरह में पूछे जाते हैं, CLERK लेवल के एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो हम थोड़ा सा लेवल बढ़ाएंगे उसका, और IBPS PO वगैरह में कैसे तरह के सवाल पूछे जाते हैं वो सब करेंगे। तो आप जुड़े रहिएगा, प्लेलिस्ट यहाँ डला है, आप जाओ रेगुलर प्रैक्टिस करो, ठीक है। अगर आप चैनल पर नए हो तो तुरंत जाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लो, और वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक जरूर करना, और अगर आपके पास कोई आसान अप्रोच है तो उसको कमेंट करके जरूर बता देना वीडियो में कि हाँ ये वाला अप्रोच जो है वो आसान है। तो आप ऐसे ही प्रैक्टिस करते रहो। प्रैक्टिस करने के लिए आप क्या कर सकते हो, sarkaripariksha.com पर भी जा सकते हो, वहाँ हमने अनलिमिटेड मॉक डाल रखे हैं हर एक बैंकिंग एग्जाम्स के लिए और इंश्योरेंस एग्जाम के लिए। आप जाओ और बस प्रैक्टिस करो। तो thank you.